हेलो एवरीवन, जय हिंद, नमस्कार, welcome you all to mission competition. आप सभी का स्वागत है। सबसे पहले आप सभी को राधे राधे, जय श्री राम। सो देखिए, ASO यानी सहायक प्रशाखा पदाधिकारी, इसके पद पे जो है दोबारा से बहालियाँ आने जा रही हैं। आप सबने अभी एक हफ्ते पहले का खबर पढ़ा था, इसमें बोला गया था कि तीन सौ सैंतालीस पदों पे जो है चार साल के बाद दोबारा से बिहार विधानसभा में भर्तियां आ रही हैं। इसमें क्लर्क का भी पोस्ट है, सहायक प्रशाखा पदाधिकारी का भी पोस्ट है, स्टेनोग्राफर का भी पोस्ट है और कार्यालय प्रचारी का भी पोस्ट है। ठीक है, सारा पोस्ट हम एकदम डिटेल में, सारा पोस्ट का डिटेल अभी आपको दिखा देंगे, वो न्यूज़ का भी रेफरेंस दे देंगे। लेकिन अगर आप लोग इस वीडियो को दोबारा से देखना चाहते हैं, इस वीडियो को हमने आठ दिन पहले पोस्ट करा था, जिसका रेफरेंस अभी आप देख लीजिए। तो यहाँ पे आप देखिएगा, आठ दिन नौ दिन पहले ही मैंने ये वीडियो अपडेट कर दिया था, ठीक है, जिसमें लगभग साढ़े आठ नौ हज़ार व्यूज़ आए हुए हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे मैंने ऑलरेडी बता दिया था कि ASO सहित तीन सौ सैंतालीस पदों में भर्ती आ रही है और Exam Date कब से होगा, एग्ज़ाम कब से हो सकता है और फॉर्म कब से भरा जाएगा, सब डिटेल मैंने बता दिया था। इस वीडियो का जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन में मैं दे दूंगा, वो आप देख लीजिएगा। ठीक है, एक बारी जो है, एक बार आप उस वीडियो को जरूर देख लीजिएगा। आज के इस वीडियो में हम लोग डिटेल Syllabus को डिस्कस करेंगे कि इसका Syllabus क्या होने वाला है, क्योंकि आप लोग का बार बार ये बार बार कमेंट जरूर आया था वीडियो में कि सर एक बार Syllabus डिस्कस कर दीजिए और एग्ज़ाम कब हो सकता है। ठीक है, जो पहले से जो भराया हुआ है फॉर्म पचास पदों पे, ठीक है, अगर बात करें तो उसका कब एग्जाम हो सकता है और तीन सौ सैंतालीस वाले का कब होगा, ये डिटेल में हम लोग बात करेंगे। लेकिन आज के जो मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ है कि Syllabus इसका हम लोग डिस्कस कर लेंगे, जिसके बाद आपका सारा डाउट जो है यहाँ पे रिजॉल्व हो जाएगा। चलिए हम लोग Syllabus पहले डिस्कस करते हैं। उससे पहले आप ज़रा थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे देखिएगा आप लोग, सत्तरवीं BPSC के लिए इंटीग्रेटेड BPSC PTC और सिलेक्शन ग्रुप हमारे द्वारा स्टार्ट कर दिया गया टेलीग्राम के ऊपर में, जो कि Practice set ग्रुप है टेलीग्राम के ऊपर में, पेड Practice set ग्रुप। इसमें देखिए आपको अस्सी से भी ज़्यादा Practice set आपको दिया जाएगा, यहाँ पे लिखा हुआ है, लेकिन अभी हमने एक सौ बीस से अधिक ऑलरेडी दे दिया है, जबकि अभी तक नोटिफिकेशन भी नहीं आया है। इसका आंसर की जो हिंदी अंग्रेजी दोनों में ही रहेगा, यानी कि डिटेल एक्सप्लेनेशन रहेगा। और इसके अंदर में जो बड़े बड़े कोचिंग संस्थान जैसे आस्था, परफेक्शन, दृष्टि, उनके Practice set जब कोचिंग संस्थान में उनके हो जाते हैं, उसके बाद आप लोग को यहाँ पर अवेलेबल करवा दिया जाता है केवल एक सौ निन्यानवे रुपये के नाम मात्र के फ़ी में। और ये वन टाइम आपको देना है, सिर्फ वन टाइम। और प्रीलिम्स तक ये ग्रुप वैलिड रहेगा, प्रीलिम्स तक आपका ये पेमेंट वैलिड रहेगा और प्रीलिम्स तक अनलिमिटेड उसमें Practice set दिया जाता रहेगा। और इसमें जो है अस्सी से भी अधिक बोला जा रहा है कि आपको Practice set दिया जाएगा बिहार स्पेशल और करंट अफेयर का, जो कि उससे भी अधिक हो ही जाएगा, टाइम टू टाइम देते रहते हैं हम लोग। Nine seven zero eight three five double one nine four अगर जुड़ना है तो इस नंबर के ऊपर में आप लोग पेमेंट कर दीजिएगा वन नाइन नाइन का, और व्हाट्सएप के ऊपर में उस पेमेंट का स्क्रीनशॉट भेज दीजिएगा, फिर आप लोग को ऐड कर लिया जाएगा। सो देखिएगा, ये उस दिन के न्यूज़ का स्क्रीनशॉट है। चार साल बाद तीन सौ सैंतालीस पदों पर नियुक्तियाँ आ रही हैं, ठीक है, यहाँ पे क्लियरली मेंशन किया गया है। और एक चीज़ देखिएगा, आई सी ई मैंने टाइम टू टाइम आपको बताया है कि इसका जो ऑनलाइन सीबीटी मोड जो एग्जामिनेशन होगा उसमें जो टेंडर दिया गया वो आईसीएफ को दिया गया है, ये बैंगलोर की कंपनी है, इसको दिया गया है। अब यही कंपनी जो है एग्जामिनेशन कंडक्ट करवाएगी, इस एजेंसी को फाइनल कर लिया गया है, ये मैंने आपको बता दिया था, ठीक है। और बोला ये जा रहा है 2025 तक सब कुछ फाइनल कर लिया जाएगा, ये सब मैंने आपको डिटेल बता दिया था, ठीक है। अब एक बार आप कितने कितने पदों पे कौन कौन सीट है ये भी आप देख लीजिए, उसके बाद हम लोग आगे जो है बढ़ते हैं। तो देखिएगा यहाँ पे देखिए सुरक्षा प्रहरी का एक सौ उनचास पोस्ट है, यानी बेसिकली सिक्योरिटी गार्ड बोल लीजिए। कार्यालय परिचारी का चौवन पोस्ट है, यानी प्यून बोल लीजिए। सहायक प्रशाखा पदाधिकारी पचास पोस्ट है, यानी ASO का बोल लीजिए, कम नहीं है। इससे पहले भी देखिए लगभग चौवन पदों पे ASO का लिए फॉर्म आया था जो भरा चुका है। और डाटा एंट्री ऑपरेटर का चालीस गो है, कनिए का उन्नीस है, प्रतिवेदक का तेरह सीट है यहाँ पे, ड्राइवर का नौ है और आशुलिपिक का पाँच है, सहायक अवधायक का चार है, निजी सहायक का चार है, ठीक है। और यहाँ पे क्या बोला जा रहा है, सिंपली यहाँ पे देख लीजिए, नियुक्ति करने के लिए नई एजेंसी चयनित हो चुकी है और दो महीने के अंदर में सारा विज्ञापन निकाला जाएगा। अच्छा, पुराने वाले जो है आप लोग घबराइएगा नहीं, आप लोग के लिए भी यहाँ पे अपडेट है। देखिएगा, अब पुराने विज्ञापन के आधार पर फिर से विज्ञापन निकाला जाएगा, जो चौवन वो भरा चुका है उसके आधार पर अब नया भी निकलेगा। लेकिन राहत की बात यह है कि जो पहले वाले भर चुके हैं उनको दोबारा से विज्ञापन भरने की जरूरत नहीं है, सिर्फ नए वाले लोग ही जो लोग नहीं भरे हुए हैं उन्हीं को भरने की ज़रूरत है। क्लियर है इतनी बातें? चलिए अब सिलेबस इसका डिटेल में देख लीजिए। तो देखिएगा परीक्षा का प्रारूप आपका क्या रहेगा। तो देखिए यहाँ पे सामान्य अध्ययन से टोटल चालीस प्रश्न रहेगा और ध्यान रखिएगा एक क्वेश्चन के लिए आपको चार नंबर मिलेगा और नेगेटिव मार्किंग आपका वन नंबर का होगा, यानी कि वन फोर्थ आपका नेगेटिव मार्किंग होगा, इस बात का ध्यान रखिएगा, ठीक है। सही के लिए एक अंक काटा जाएगा। सामान्य विज्ञान, सामान्य विज्ञान और गणित से आपका जो है तीस सवाल पूछा जाएगा, ठीक है। सेम प्रोसीजर यहाँ रहेगा नंबर देने का और काटने का। और मानसिक क्षमता और तार्किक विचार से चालीस सवाल रहेगा, यानी कि ये हो गया रीजनिंग, ठीक है। यहाँ पे मैथ और साइंस हो गया और वहाँ ऊपर में जीके जीएस हो गया। टोटल आपसे पूछे जाएंगे देखिए सौ प्रश्न, यहाँ पे देखिए डिटेल में दे दिया गया, टोटल सौ प्रश्न आपसे पूछे जाएंगे, ध्यान रखिएगा चार सौ मार्क्स का होगा और दो घंटे का ये पेपर रहेगा, इस बात का ध्यान रखेंगे आप, ठीक है। अब डिटेल में सिलेबस को हम लोग डिस्कस कर लेते हैं। देखिएगा यहाँ पे डिटेल सिलेबस आपके साथ मैं शेयर कर रहा हूँ। तो यहाँ पे देखिएगा सामान्य अध्ययन से अगर हम लोग बात कर लें, सामान्य अध्ययन से तो महत्वपूर्ण राष्ट्रीय, अंतर्राष्ट्रीय और समसामयिक घटनाएं इसमें आपसे पूछी जाएंगी और वैज्ञानिक प्रगति आपसे पूछी जाएगी। उसके बाद राष्ट्रीय, अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार और खेल खिलाड़ी आदि पूछा जाएगा। इस पर ध्यान रखिएगा, खास करके अभी ओलंपिक्स हुआ है, ओलंपिक्स का जितना भी फैक्ट है और पैरालंपिक्स भी चल रहा है अभी अट्ठाईस से स्टार्ट होने वाला पैरालंपिक्स, ठीक है। उसमें ध्वजवाहक कौन है, लीड कौन कर रहा है टीम को, कितने सदस्यों का दल था, ये बेसिक जानकारी एकदम टू the point रखिएगा, ठीक है। और खिलाड़ी कौन सा किस खेल से संबंधित है, इससे सवाल आपका पूछेगा करंट अफेयर्स में, ये आपको अच्छे से रखना है। अंतर्राष्ट्रीय समसामयिकी यानी अंतर्राष्ट्रीय करंट अफेयर्स की बात कर लें तो देखिए अंतर्राष्ट्रीय यानी कि इंटरनेशनल लेवल पे जितने भी बड़े बड़े जो इम्पैक्ट वाले जो न्यूज़ेस हैं उनको आपको ध्यान में रखना है। अभी जैसे कि रिसेंटली इराइल, ईरान और इसराइल का जो वॉर चल रहा है, ठीक है, रशिया यूक्रेन वॉर चल रहा था, तो ये बड़े बड़े घटनाएं हैं जिसको आपको ध्यान में रखना है। और नेशनल में अगर हम बात कर लें तो नेशनल में अभी आपका जो है खास करके जो अभी जो अभी नया जो आपका ये आया है बजट जो पेश हुआ है, बजट के बारे में अच्छे से देख लीजिएगा। रिसेंटली भी बगल में बांग्लादेश में तख्ता पलट हुआ है, उसको अच्छे से देखना है। बेसिकली ये सारा चीज़ आपको करके रखना है। भारत और उनके पड़ोसी देश में सेम अभी जो मैंने बोला है बांग्लादेश वगैरह ये सब के बारे में अच्छे से देख लीजिएगा। नेक्स्ट देखिएगा, बिहार और भारत का इतिहास, भूगोल, संस्कृति, आर्थिक परिदृश्य, कृषि तथा प्राकृतिक संसाधनों का प्रमुख विशेषताएं। ठीक है, ये बिहार के पॉइंट ऑफ व्यू से देख लेना है आपको। सिंपल सा हम एक कॉन्सेप्ट देते हैं। देखिए बीपीएससी का आप देखे हैं Practice set क्वेश्चन पर देखे होंगे, बीपीएससी का टोटल जो है ना आप खाली प्रीवियस ईयर वाला क्वेश्चंस कर जाइएगा, बस इतना ही करिएगा, आप खाली प्रीवियस ईयर वाला क्वेश्चन कर जाइएगा, आगे आपको कुछ नहीं करना है, यहीं से सवाल आपका बन जाएगा। ठीक है, और उसका जो डिटेल्स होता है ना, डिटेल्स आप पढ़ लीजिएगा। आप लोग सोचिएगा कहाँ से आप बिहार स्पेशल हम किताब खरीदने जाएंगे, बस इतना कर लीजिए, आपका काम हो जाएगा। भारत का संवैधानिक और राजनीतिक प्रणाली, तो ये अच्छे से आपको देख जाना है। हाँ, खास करके पंचायती राज, यहाँ सवाल आपके कम से कम पॉलिटी से बात करें तो दो सवाल आपका रहेगा पंचायती राज से, ध्यान रखिएगा। सामुदायिक विकास, पंचवर्षीय योजना, भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन व आंदोलन आंदोलन में बिहार का योगदान आदि, ये सब आपको ध्यान रखना है। और याद रखिए इसमें भारत का संवैधानिक और राजनीतिक प्रणाली जो है, इसमें खास करके जो किस तरीके से न्यायालय का डेवलपमेंट हुआ ब्रिटिश राज में, वो सब अच्छे से देख लीजिएगा। भारत में कहाँ पहला न्यायालय का स्थापना हुआ, कब हुआ, कौन उसके पहले जज थे, ये सब जो है डिटेल अच्छे से कवर अप कर लीजिएगा। अब देखिए नेक्स्ट हमारा है समान विज्ञान और गणित। ठीक है, समान विज्ञान और गणित की बात कर लें हम लोग तो देखिएगा समान विज्ञान में आपको सिंपली बोल रहा है कि फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायो, ये सारा जो है दसवां लेवल का आपसे पूछा जाएगा, तो टेंथ लेवल का आपको जो है टू the point और सटीक रखना है। तो फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायो के लिए सिंपली अगर हम आपको अगर बोलेंगे तो देखिए घटना चक्र का पॉइंटर आता है, घटना चक्र का पॉइंटर जो है फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायो जो है उससे कर लीजिएगा, वन लाइनर रहता है। गणित में देखिएगा संख्या पद्धति संबंधित प्रश्न, पूर्ण संख्याओं का अभिकलन, दशमलव और भिन्न संख्याओं के बीच परस्पर संबंध, मूलभूत अंक और गणितीय संक्रियाएं, प्रतिशत, अनुपात और समानुपात और औसत, ये सब आपसे मैथ में पूछेगा। ठीक है, उसके बाद ब्याज और लाभानी ये सब आपसे पूछेगा। अब यहाँ पे देखिए रीजनिंग से सवाल आपसे क्या क्या पूछेंगे, तो रीजनिंग से जो आपका सवाल होगा देखिए इसमें शाब्दिक और गैर शाब्दिक दोनों प्रकार के प्रश्न होंगे, सदृश्य होगा, समानता और भिन्नता होगा, स्थान कल्पना होगा, ठीक है, यानी कि प्ले, प्लेसेस ऑर्डर होगा, समा, समस्या समाधान होगा, विश्लेषण होगा, दृश्य स्मृति होगी, विभेद होगा, अवलोकन, संबंध अवधारणा यानी रिलेशन, ब्लड रिलेशन जो बोल लीजिए, अंकगणितीय तर्क शक्ति, अंक गणितीय श्रृंखला, ठीक है, कूट लेखन और कूट व्याख्या आदि वगैरह, ये सब इसमें रीजनिंग से आपके चैप्टर्स रहेंगे। तो यहाँ पे मैंने डिटेल सिलेबस आपके साथ डिस्कस कर लिया, शेयर कर लिया। एग्जाम की बात कर लेते हैं। देखिए अभी जो है इसका बोला गया है कि दो महीने के अंदर में फॉर्म भराने का जो है प्रक्रिया पूरा कंप्लीट हो जाएगा, यानी कि आप ये एक्सपेक्ट कर सकते हैं, ठीक है, कि नवंबर तक जो है आपका फॉर्म भराने का प्रक्रिया स्टार्ट हो जाएगा। और एग्जामिनेशन की अगर हम लोग बात कर ले, इसका एग्जामिनेशन एकदम तुरंत होगा, टाइम नहीं लगेगा। ये सब हो जाने के बाद एजेंसी फाइनल हो चुका है। आपका परीक्षा जो है देखिए जनवरी लास्ट टू फरवरी में आपका परीक्षा भी हो जाएगा, तो उसके लिए निश्चिंत रहिए, एकदम आपका परीक्षा हो जाना इतना टाइम है, क्योंकि विधानसभा का परीक्षा वगैरह जो है डिले हो रहा है, डिले हो रहा है, लेकिन जब डेट आएगा तो ज़्यादा टाइम नहीं मिलता है, केवल पंद्रह से बीस दिन का ही विंडो दिया जाता है। इसलिए तैयारी करते रहिए। सिलेबस आपके साथ मैंने डिस्कस कर दिया। बाकी कोई भी दिक्कत हो, कोई भी प्रॉब्लम हो या डिफ़िकल्टी हो, कमेंट करके ज़रूर अपना प्रॉब्लम शेयर करिए। Till then take care, bye bye, God bless you all.